हेलो फ्रेंड्स, आपका सिल्वर आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर है। आज का टॉपिक बहुत छोटा है लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट है हम सब IBS सफ़रर्स के लिए। तो टॉपिक है IBS connection with corona COVID nineteen. बड़ा ही अनयूजुअल है क्योंकि कोविड और IBS का कोई संबंध हो सकता है, ये आ, कोई सोच नहीं सकता था। लेकिन ये पिछले एक साल दो साल के मेरे खुद के एक्सपीरियंस और मेरे जितने भी लोग मेरे से जुड़े हुए हैं जो IBS पर काम कर रहे हैं, डॉक्टर्स भी हैं जो कुछ फीडबैक्स देते हैं, उनका कहना है कि IBS के मरीज़ों में जो सिम्टोमेटिक जो आते हैं अपने फ्लेयर्स, हम जिन्हें कहते हैं कि एक सिम्टम्स जो एग्रावेट हो गए हैं, वो बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। ऑब्वियसली हम सब जानते हैं कि stress is directly related to IBS. तो अब IBS patient Covid nineteen situation में कैसे बिहेव करेगा? तो देखा ये गया है कि हाई हम कैसे कोप अप करें इस सिचुएशन से जब पूरी दुनिया स्ट्रगल कर रही है, हमको एग्जैक्टली मालूम भी नहीं है। अभी साइंटिस्ट खुद कहते हैं कि हमें मालूम नहीं है इस वायरस के बारे में ज़्यादा, अभी भी हम इस वायरस के बारे में जानकारी जुटा रहे हैं और हम इस डर में रहते हैं कि हमें कहीं कोविड ना हो जाए, क्योंकि IBS अपने आप में एक ऐसी डिजीज़ है जो रोज़ आपको परेशान करती है। मैं एज एन IBS पेशेंट मैं बता रहा हूँ कि अगर मैं मेरी सुबह ठीक जाती है तो मैं बहुत थैंकफुल होता हूँ कि चलो आज सुबह ठीक गई, फिर दोपहर का भरोसा नहीं है, फिर दोपहर भी ठीक चली जाए, फिर शाम, मतलब एक दिन में ही बहुत सारे डर बैठे रहते हैं। और ऊपर से ये कोविड का डर कि मैं ये तो नहीं भूल गया, कहीं मैंने छू तो नहीं लिया था किसी, कहीं कहीं मेरा मास्क ठीक से लगा तो नहीं था, कहीं ऐसा तो नहीं हो गया, कहीं वैसा तो नहीं हो गया। फिर फीवर आएगा तो हमारे को खूब पैसा खर्चा करना पड़ता है क्योंकि टेस्ट कराना है। तो मेरा ऐसा मानना है कि जो तीन चार जो गवर्नमेंट के प्रोटोकॉल्स हैं, अगर सबसे बेस्ट है IBS पेशेंट अगर आप हो इन जनरल भी और specifically in this Covid situation कि आप वर्क फ्रॉम होम करो एज फार एज पॉसिबल। दूसरी सिचुएशन ये हो सकती है कि आप जो गवर्नमेंट के प्रोटोकॉल्स हैं उनको फॉलो करो, मास्क पहनो, डिस्टेंस रखो। और एक चीज़ जो आपको बदलनी पड़ेगी जिसको हम कहते हैं द न्यू नॉर्मल, ये शब्द पे मैं वापस आने वाला हूँ थोड़ी देर में। The new normal, पहले नॉर्मल क्या होता था कि हम काम पे निकलते थे तो अच्छे से नहा धो के फ्रेश होके निकलते थे।
और आज का जो न्यू नॉर्मल है वो ये है, काम पे निकलते समय नहाने की कोई ज़रूरत नहीं। आप अपना सिर्फ फ्रेश हो लीजिए, अपना फेस वॉश कर लीजिए, अपने बालों को थोड़ा गीला करके कोम वोम करके ग्रूम कर लीजिए, जो बेसिक ग्रूमिंग है वो कर लीजिए और अपने काम पे चले जाइए। काम पर आप बहुत स्ट्रिक्ट रहिए अपने बॉस से, बहुत क्लियर रहिए कि देखिए सर मैं अपनी सिटिंग अरेंजमेंट थोड़ी बदलना चाहता हूँ, कोविड के हिसाब से मैं थोड़ी दूरी बनाना चाहता हूँ। हो सके तो लंच घर से ही करके निकलिए, और अगर लंच अपने साथ ले जा रहे हैं तो ऐसा कोई डब्बा ले लीजिए जिसमें हीटिंग का मैकेनिज़्म, बहुत से ऐसे टिफ़िन्स आते हैं जिनमें आप कहीं प्लग पे लगा कर हीटअप कर सकते हो। तो हीटअप फूड अगर आप खाओगे तो आपके चांसेस है कि आपको कोविड नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि आने के बाद जैसे ही आप घर लौटते हैं तो ज़्यादातर हिंदुस्तानी घरों में तो जूते वूते तो बाहर ही निकालने पड़ते हैं। उसके बाद आप एंटर हो, होने के पहले घर पे फ़ोन कर दें कि मैं निकल चुका हूँ। जनरली एक पंद्रह से बीस मिनट का टाइम हर किसी को लगता है अपने काम से घर तक पहुँचने में। तो घर पे जो भी सदस्य होगा आप उसको फ़ोन करिए कि भाई मैं निकल चुका हूँ, प्लीज़ गीज़र ऑन कर देना। बाय द टाइम आप घर पहुँचोगे आपका पानी गर्म तैयार रहेगा, आप सीधा बाथरूम में चले जाइए, सारे आप अपने कपड़े उतार दीजिए और एक जगह पे रख दीजिए। वो जगह आप फिक्स कर लीजिए कि मैं बाहर से जो भी कपड़े पहन के आऊँगा वो इस जगह पे रखा करूँगा। एक कुर्सी तय कर लीजिए कि इस कुर्सी पे मेरे बाहर वाले कपड़े रहें। और घर पे आने के बाद आपको सीधे बाथरूम में जाकर सर से नहा लेना है। चाहे ठंड हो, ठीक है, मैं मानता हूँ ठंडी दिल्ली जैसे आप दिल्ली जैसे शहर में रह रहे हो वहाँ मुश्किल है, लेकिन इसको करिए फॉलो। आप जाके नहा लीजिए सर से, क्योंकि बालों में भी एयर पार्टिकल वो पोलन्स हो सकते हैं जिनसे आपको जब आप वही सर तकिया पे रखेंगे फिर वो तकिया से वो वायरस आपके चेहरे में, चेहरे से आपके लंग्स में जा सकता है। इसलिए सबसे ज़्यादा एक्सपोज पार्ट हमारा सर होता है, बाल होते हैं। चेहरे को तो हम कितनी बार भी धो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हाथों को भी हम धो सकते हैं, पैरों को भी धो सकते हैं। बालों को धोने में दिक्कत ये कि फिर ठंडे मौसम में आपको बाल गीले नहीं रखने हैं, उसको तुरंत आप बाहर आइए। और तो इस तरह से आप बहुत हद तक बाहर से भी कुछ अगर आप अपने ऊपर कैरी करके ला रहे होंगे तो घर में एंटर होने से वो बच जाएगा, घर के लोग बच जाएंगे और आप भी बच जाएंगे। तीसरी बात ये मैं कहूँगा कि इस न्यू नॉर्मल के अलावा भी आप अपने आप को पॉजिटिव रखने के लिए जो भी आपकी हॉबीज़ हैं, जो आपने कभी सोची थी मैं करूँगा, वो वो याद करिए और उस उन हॉबीज़ को परसू करिए एग्रेसिवली।
बहुत पुराने दोस्तों से उनसे रिकनेक्ट हुई है। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये तो एक क्लीशे है कि पॉजिटिव रहना है, अपने आप को पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रखना है, लेकिन आप एक अपने घर में एक बैकअप मैकेनिज़्म बना के रखिए। अगर आप एक फ़्लैट में रहते हैं तो ये फ्लैट में पहले से ही तय कर लीजिए कि ये जो कमरा है हमको इस हिसाब से रखना है कि अगर किसी को कोविड हो जाता है तो वो इस कमरे में, तो ये आइसोलेशन रूम जो है ये घरों में अब मेरे को लगता है फ्यूचर में जितने भी घर बनेंगे शायद उसमें ये कमरा ऐसा डेडिकेटेड कमरा बनाया जाएगा जिसको हम आइसोलेशन रूम कहा करेंगे। आइसोलेशन रूम भी एक न्यू नॉर्मल टर्म होने वाला है बहुत जल्दी, भगवान ना करे हो लेकिन हो भी सकता है, you don't know. तो उस उस कमरे को वैसे ही आप बना बना लीजिए कि ये ये कमरा हमारा इसके लिए रहेगा, तो आपके दिमाग में टेंशन नहीं रहेगी कि अगर घर में किसी को कोविड हो गया या मुझे हो गया तो मैं क्या करूं, लास्ट मिनट में पैनिक नहीं मचेगा। तीस चौथी चीज़ ये मैं कहूँगा आप लोगों से कि ठीक है पैसा लगता है, मैं मानता हूँ काफ़ी पैसा लगता है, लेकिन आप जैसे ही आपको कोई सिम्टम आए, बुखार आए, मेनली बुखार आए, अगर सर्दी खांसी है तो भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर फीवर भी है तो आप एक एंटीजन टेस्ट करा सकते हैं। एक किट आती है, आप उसको घर में भी उसका टेस्ट कर सकते हैं। अगर वो पॉजिटिव आता है तो फिर R T P C R से आप उसको कंफर्म कर सकते हैं। अगर वो नेगेटिव आता है तो फिर समझ लीजिए कि R T P C R की ज़रूरत नहीं, उससे आपका पैसा भी बचेगा और चूँकि आजकल तो वो घरों में किट भी आने लग गई है। क्या होगा कि अगर आप स्ट्रेस लेंगे, एक स्ट्रेस तो ऑलरेडी IBS रिलेटेड आपके लाइफ में है ही, एक कंडीशन से आप गुजर ही रहे हैं and that is an ongoing condition. उसके अलावा अगर ये एक और एड ऑन हो गई चीज़, बिलीव मी, मैं भुगत चुका हूँ पिछले एक साल, मैं मैंने कोप अप किया है किसी तरह, लेकिन I must tell you for IBS patient is never easy to be in such a situation. IBS patient को तो आप ज़रा सा उसके कंफर्ट लेवल से बाहर निकालो तो मुसीबत हो जाती है। तो मेरा ऐसा मानना है कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जाते जाते बस आप लोगों से इतना ही कहूँगा कि एक किताब है जो मुझे बहुत पसंद आई, आप भी उसको देखिएगा। वो एक किताब है जो अमेज़ोन पे आपको मिल जाएगी सात सौ, आठ सौ, आठ सौ रुपये में। It's worth it mind you for the price. उस किताब का नाम है द न्यू नॉर्मल, वो इंग्लिश में है। I hope कि वो हिंदी ट्रांसलेशन भी शायद उसका बहुत जल्दी आ जाएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल वो सिर्फ इंग्लिश में ही अवेलेबल है। किंडल एडिशन भी उसका है जो कि और अफोर्डेबल है। उस किताब को आप पढ़िए। उस किताब में एक्चुअली आपको किस तरह से सिचुएशन को अप्रोच करना है इन अ मेडिकल वे, वो उसको उसमें आपको मदद मिलेगी। और दूसरी बात ये भी है कि IBS पेशेंट्स को ही नहीं, अब तो सभी पूरी दुनिया को क्लैरिटी ज़्यादा चाहिए।
अगर उन्हें क्लैरिटी मिल जाती कि नहीं ये ये कोविड नहीं है या ये कोविड है या जो भी है, तो they are mentally relaxed. Confusion is very bad in today's situation कि हमें पता ही नहीं है कि एग्जैक्टली। तो इसलिए हमारे पास आज टेस्ट्स हैं, अब टेस्ट और भी ज़्यादा हो रहे हैं, अच्छी बात है, टेस्ट जितने ज़्यादा हों उतना बेटर है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बहुत मामूली से सिम्टम आते हैं और हम घबरा जाते हैं, हमें लगता है अरे बाप रे हमें कोविड हो गया है। तो उसको कोप अप करने के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप, अदरवाइज़ वो आपको कोविड तो करेगा नहीं करेगा वो तो एक अलग बात है, पर आपके IBS को इतना बिगाड़ देगा कि आप जो day to day life with IBS perform कर रहे थे वो भी परफॉर्म नहीं कर पाओगे। इसलिए it's very important that you please take this all these things into mind. Maybe शायद मेरी जो सलाह हैं आपके कुछ काम आ जाए। मुझे बहुत मदद मिली है इन सब चीज़ों से, इसलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाऊं, आपसे शेयर करूं। मैं ये नहीं कह सकता कि मैं पूरी तरह से भयमुक्त हो गया हूँ, वो कोई भी नहीं हो सकता। और मैं आपको बताता हूँ, यहाँ मैंने चूँकि शब्द इस्तेमाल किया भय, डॉक्टर्स का कहना है कि इस सिचुएशन में भय बुरी चीज़ नहीं है, fear is very useful, but there is a distinction between two things, one is a good fear and one is a bad fear. Good fear होना चाहिए, हर आदमी में होना चाहिए, बट बैड फियर आपकी प्रोडक्टिविटी को अफेक्ट करेगा, आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को अफेक्ट करेगा, आपकी मेंटल हेल्थ को अफेक्ट करेगा, और आप पूरी तरह से डिप्रेशन की गर्त में आ जाओगे। You will then start having mental problems and that is further worst for for IBS. तो इस साइकिल से अपने को निकालना है। मैं ये भी नहीं कहता कि बिल्कुल भयमुक्त जियो। तो इस तरह से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। और मेरा सभी से ये विनती है कि इस समय जितना हो सके अपने आप को मजबूत बना के रखिए, अपने सपोर्ट सिस्टम्स खड़े करिए और अपने आप को एक तो खुद भी मजबूत मजबूत बनाना है। Sorry for the background clock voice. और मैं इसी आशा से इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ कि आप लोग आ, हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं इस तरह के वीडियोस बनाकर, हम अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर कर सकते हैं। आपके पास भी अगर कुछ हो तो आप भी कमेंट करके बताइए कि और क्या ऐड किया जा सकता था, मेरी जो सजेशंस हैं उसमें कहाँ कोई गलती है, और अगर कुछ आपको अच्छा लगता है तो वो भी लिखिए, और कुछ आपको और भी उसमें ऐड करना है तो वो भी लिखिए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आ, बस इसी उम्मीद के साथ कि हम बहुत जल्द इससे उबर जाएंगे। Thank you, love you, bye, take care, please take care.